हेलो लेडीज़, आज मैं आपके लिए कुछ स्पेशल लेकर आई हूँ। जी हाँ, आज का मेरा टॉपिक है glowing skin के लिए Astrological remedies. हर महिला चाहती है कि उसके चेहरे पर एक चमक हो और उसकी skin बहुत अच्छी हो, तो इसके लिए कुछ Astrological remedies की जा सकती हैं जो आपकी skin की क्वालिटी को और टेक्सचर को इम्प्रूव करेंगे। एस्ट्रोलॉजिकली वो कौन से ग्रह हैं जो आपको अच्छी skin दे सकते हैं? वो हैं सूर्य, शुक्र और चंद्र। शुक्र जहाँ आपको अट्रैक्टिव बनाता है, वहीं चंद्र आपको एक glowing skin देता है और सूर्य से मिलता है आपको तेज। लेकिन इन सब के ऊपर आपको skin रिलेटेड प्रॉब्लम्स देने वाला ग्रह होता है बुध। तो अगर आपकी कुंडली में बुध पीड़ित है तो आपको कुछ ना कुछ skin related issues, itching, pimple, rashes, skin diseases बने रहेंगे। अगर आपका बुध कुंडली में बैलेंस है, अच्छा है, तो आपकी skin का नॉर्मली जो skin रिलेटेड एलिमेंट्स हैं या प्रॉब्लम्स हैं वो आपको नहीं होंगी। और फिर नेक्स्ट स्टेप रहेगा अपनी skin को बेहतर बनाना, उसके उसमें ग्लो लाना। तो पहले हम बात करेंगे बुध से संबंधित संबंधित उपायों की और फिर हम बाकी के ग्रहों पर आएंगे। तो बुध को अच्छा रखने के लिए आपको क्या करना है, बुध का कलर होता है ग्रीन, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा हरे रंग का उपयोग करना है। आप खुद भी हरा रंग पहन सकते हैं, आप अपने कमरे का डेकोर भी हरा रख सकते हैं और अगर आप कमरे का लाइट ग्रीन कलर का डेकोर रख सकते हैं। और आपको करना है पेड़ों की सेवा। आप अपने घर में गार्डन मेंटेन करिए और पेड़ों की सेवा करिए, रोज़ उन्हें पानी दीजिए, उनको दुलार करिए। तो इसके अंदर इस, इसकी वजह से आपके अंदर एक बुध की पॉजिटिविटी आएगी और जो आपकी skin को इम्प्रूव करने में मदद करेगी। कभी भी पेड़ों को काटे नहीं, उनकी पत्तियों और फूलों को मसले नहीं और पेड़ों को नुकसान ना पहुंचाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने बुध को बिगाड़ लेंगे। तो आपको ग्रीनरी जो है अपने घर में रखनी है और ग्रीनरी को बचाना है। ओके, एंड दूसरा आपको क्या करना है, आपको खाने में भी ज़्यादा ग्रीन खाना है। यस, ग्रीन वेजिटेबल्स, आपको हरी सब्जियां खानी है, सैलड्स, सलाद खाने हैं। और इसके अलावा आपको क्या करना है, बुध का जो मुख्य वो है अनाज, वो है साबित मूंग। तो आपको साबित मूंग को अंकुरित करना है, स्प्राउटेड मूंग, और आपको उसे खाना है। आप कम से कम एक साल रेगुलरली स्प्राउटेड मूंग खाइए। और क्योंकि बुध ये फसलों की उत्पत्ति, हरियाली, इसका कारक होता है, तो इसलिए आपको जवारे का जूस पीना है। गेहूं को बो दिया जाता है और उसमें से जो निकलती है वो घास, उसको आप काटिए। आप अपने घर में गमले में ही इसे लगा सकते हैं। आप उस घास को काटिए और उसका जूस बनाइए। इसका टेस्ट अच्छा नहीं होता है, बट ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो वो आपके बुध को पॉजिटिव करेगा और आप वो जवारे का जूस पीजिए। तो आपको ये सारी ग्रीन चीज़ें जो हैं वो लेनी है। अगर आप इसे रेगुलर बेसिस पे लेते हैं, आप एक साल इसे आजमा के देखिए, आपकी skin में डेफिनेटली इम्प्रूवमेंट आएगा। आपको लगेगा आपकी skin पहले से बहुत बेहतर हो गई है, आपकी त्वचा में बहुत सुधार हुआ है।
अब बात करते हैं ग्लो के लिए। ग्लो के लिए हम पहले आएंगे चंद्रमा पर। तो चंद्रमा से संबंधित उपाय में आपको क्या करना है, आपको चंद्रदेव को जल देना है। तो आप उन्हें चांदी के लोटे में जल दीजिए। चांदी का लोटा नहीं है तो आप ग्लास में दे सकते हैं। अगर आपके घर में चांदी का ग्लास, कटोरी या लोटा नहीं है तो आप एक नॉर्मल लोटा लीजिए तांबे का और उसमें आप चांदी का सिक्का डाल दीजिए। हम सभी के घर में जनरली वो लक्ष्मी जी और गणेश जी वाला चांदी का सिक्का होता है। अब वो चांदी का सिक्का डाल के रख दीजिए और उससे आप चंद्रदेव को रात में जल दीजिए। और रात में सोने के समय आप अपने बेड साइड टेबल पर चांदी के ग्लास, लोटे या कटोरी में पानी भर के ढक के रख दीजिए और सुबह आप उस पानी को पीजिए। और आपको पानी ज़्यादा पीना है क्योंकि चंद्र जो है वो उसमें वो वाटर एलिमेंट है, वो पानी वाला ग्रह है। तो आप जितना ज़्यादा पानी पियेंगे चंद्र की शक्ति उतनी बढ़ेगी और वो आपको उतना ही ग्लो देगा। तो आप कम से कम तीन लीटर पानी पीने की आदत डालिए। अगर आप ज़्यादा भी पी सकते हैं तो पीजिए, लेकिन मन मार के पानी नहीं पीना है। अगर आपको लगा कि अरे ये तो मेरे लिए एक पनिशमेंट है और मुझे तो इतना पीना ही पड़ेगा और मैं जैसे तैसे इसको गटक लेती हूँ, तो आपको उसका रिजल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि चंद्र मन के भी कारक हैं। तो आपको वो पानी मन से पीना है, दिल से पीना है, आपको बहुत खुश होकर पानी पीना है कि वाह अब मैं ये पानी पी रही हूँ और अब इससे मेरी बॉडी के जितने टॉक्सिन्स हैं वो सब निकलेंगे और चंद्रदेव प्रसन्न होंगे और वो मुझे ग्लो देंगे, चांदनी की तरह चमक आ जाएगी चेहरे पर। और चंद्र स्वामी है माता के स्थान के भी, तो आपको माँ की सेवा करनी है। जब आप माँ की बहुत सेवा करते हैं और माँ को खुश रखते हैं तो आपके चंद्रमा भी खुश हो जाते हैं और वो आपको फिर आपके चेहरे में ग्लो लाएंगे, आपको सुंदरता प्रदान करेंगे। इसके अलावा आप ये चंद्र मुद्रा लगाइए। ये योग की मुद्रा होती है। ये छोटी फिंगर को आप अपने थंब से, छोटी उंगली को अपने अंगूठे से इससे टच करिए और बाकी उंगलियों को सीधा रखिए, तो उस दोनों हाथों से करिए। इसको आप दिन में 45 मिनट्स करिए। ये skin के लिए बहुत अच्छा होता है। इसको चंद्र मुद्रा है, इसको इंद्र मुद्रा भी कहते हैं। तो ये मुद्रा आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी skin के लिए, तो आप इसे भी करिए। हाँ, इसके अलावा आपको शुक्र के लिए क्या करना है, शुक्र आपको अट्रैक्शन देता है। अगर आपका कुंडली में शुक्र बिगड़ा हुआ होगा तो आपको हार्मोनल प्रॉब्लम्स होंगी और उसकी वजह से आपकी skin में pimples और आपको प्रॉब्लम आ सकती है skin एलिमेंट्स की। तो उसके लिए आपके शुक्र को सुधारना होगा। मैं शुक्र के ऊपर पूरा एक अलग से वीडियो बनाऊंगी क्योंकि शुक्र महिलाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बट नॉर्मली आप शुक्र को सुधारने के लिए महिलाओं के प्रति बहुत अच्छा व्यवहार रखें और लक्ष्मी जी की उपासना करें। आप लक्ष्मी जी के स्तोत्र का पाठ करें और लक्ष्मी जी के मंत्र का 108 बार पाठ करें। मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है लक्ष्मी जी की उपासना के ऊपर, आप उस वीडियो को देखिए और आप उसके अनुसार लक्ष्मी जी की उपासना कीजिए, उससे आपको लाभ मिलेगा।
अब हम बात करते हैं सूर्यदेव की, जो आपको अंदर से तेज देंगे। तो इसके लिए आपको सुबह जल्दी उठना है और आपको सूर्य को जल देना है। अगर आप सूर्य को जल देने के साथ ही सूर्य नमस्कार भी करते हैं तो बहुत अच्छा है। और अगर आप गायत्री मंत्र का जाप करते हैं तो आपके सूर्य और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाते हैं और आपकी बॉडी में इनर एनर्जी आती है। और जब सूर्य प्रबल होते हैं तो वो अंदर से तेज लाते हैं। तो आप गायत्री मंत्र का जाप करेंगे तो आपके अंदर की जो ऊर्जा है वो बहुत बढ़ेगी और वो आपके चेहरे पर ग्लो लेकर आएगी। सूर्य के लिए आप पिता की सेवा भी ज़रूर करें। आप ये उपाय करिए। आगे मैं बाकी सारे ग्रहों पे जब वीडियो बनाऊंगी तो उसमें भी आपको उन ग्रहों से संबंधित वो उपाय देखने को मिलेंगे जिन्हें करने के पश्चात आप एक ज़्यादा अच्छा चेहरा और skin, मतलब एक Beautiful skin आप पा सकते हैं। एंड आई होप आप इन remedies को फॉलो करेंगे और आप कुछ ही महीनों में आप अपनी skin में सुधार देखेंगे। एक और उपाय है जो आपको करना है, वो है श्रीफल से जुड़ा हुआ। श्रीफल यानी नारियल हमारे यहाँ इसे बहुत पवित्र माना जाता है और इसे पूजा में उपयोग किया जाता है। तो आप अपने खाने में जितना ज़्यादा नारियल का उपयोग करेंगे उतना अच्छा है। अगर आपको नारियल के तेल का टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो आप नारियल पानी पी लीजिए, नारियल को कद्दूकस करके खा लीजिए और साथ में नारियल का तेल लगाइए चेहरे पर, उससे अपने चेहरे की मसाज करिए, इससे आपका चेहरे का ग्लो बढ़ेगा। आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है जो बहुत महत्वपूर्ण है, वो है आपकी सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी। अगर ये योग की नाड़ियाँ होती हैं, जब हम प्राणायाम करते हैं तब इन नाड़ियों का उसमें जिक्र आता है। तो अगर आपकी नाड़ी बैलेंस नहीं है, आपकी चंद्र नाड़ी ज़्यादा सक्रिय है या आपकी सूर्य नाड़ी ज़्यादा सक्रिय है, तो आपकी skin जो है वो ज़्यादा ड्राई हो जाएगी या उसमें बहुत ज़्यादा एक्सेसिव ऑयल निकलेगा और आपको pimples की प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए आपको नाड़ी शोधन प्राणायाम रोज़ करना है। सुबह उठिए, नाड़ी शोधन प्राणायाम करिए और आप साथ में अनुलोम विलोम भी करिए, उससे भी आपकी नाड़ियाँ बैलेंस होंगी। और जब वो नाड़ियाँ बैलेंस होंगी तो सूर्य और चंद्र आपकी कुंडली में बैलेंस होंगे और वो आपको चेहरे में देंगे कमाल का glow. So hope to see you with a glowing face. Thank you. आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब मी। मैं आगे भी और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियोस बनाती रहूँगी और अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं बनाऊँगी। नमस्कार।